नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Share Market Analysis में। दोस्तों यहाँ पे आप सभी के साथ बात करूंगा IT stocks के बारे में और स्पेशली इन्फोसिस और Hcl Tech। काफी सारे लोगों के दिमाग में सवाल होंगे कि भाई सब कुछ अच्छा है उसके बाद शेयर क्यों गिर गया, समझ में नहीं आ रही हैं चीजें, क्या करें क्या ना करें। तो यहाँ पे मैं आप सभी के साथ क्लियरली वन साइड पहले ही बता दूं कि बेचना बिल्कुल नहीं है और एवरेज करना है। ये मौका है, ये बेस्ट मौका है, गिरे नहीं है पर एवरेज करना है। देखिए इन्फोसिस ने तो यूटर्न मार दिया है और सुबह से जो आधे परसेंट पौन परसेंट नीचे था वो अभी एक परसेंट से ज्यादा की तेजी में है, ठीक है। सेकंड थिंग, Hcl Tech भी धीरे धीरे ऊपर आ रहा है और Hcl Tech ने जो नंबर्स पेश करे हैं वो डेफिनेटली इस स्टॉक के लिए एक ऐसे नंबर्स थे जो मतलब पांच परसेंट उछलना चाहिए था स्टॉक, बट जब कमेंट्री स्टार्ट हुई तो कमेंट्री थोड़ी सी कॉशियस साइड पे आ गई। नेक्स्ट क्वार्टर के लिए थोड़े आगे का आउटलुक जो है वो थोड़ा सा मॉडरेट ग्रोथ कह दी कंपनी ने, तो उसने उसकी पांच परसेंट की तेजी जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वो तीन परसेंट पे लाके खड़ी कर दी, तीन से दो परसेंट। लेकिन स्टॉक लगभग डेढ़ से दो परसेंट नेगेटिव खुला है। मौका है आपके लिए, एवरेज करिए। आप अगर इस स्टॉक के नंबर्स देखोगे तो आपको कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत नहीं दिखेगी, ना तो आपको प्रॉफिट के नंबर्स के सामने कोई दिक्कत, ना मार्जिन्स, ना ही रेवेन्यू। अब अगर मैं इसकी मार्केट के एक्सपेक्टेशंस के सामने बात करूं तो उसके सामने कंपनी ने एक आउट परफॉर्मेंस शो करी है, जहां पे दस परसेंट के प्रॉफिट का अनुमान था ईयर ऑन ईयर बेस पे, वहां पे बीस परसेंट का प्रॉफिट कंपनी ने क्लॉक करा है। जहां पे रेवेन्यू अराउंड 18.5% के अनुमान थे, सॉरी मार्जिन्स, वहां पे 19.51% के समथिंग का कहीं ना कहीं मार्जिन्स पेश करे कंपनी ने। 27,000 करोड़ का रेवेन्यू की मार्केट की एक्सपेक्टेशंस थी, जिसके सामने कंपनी ने अराउंड अराउंड 27,600 करोड़ का रेवेन्यू पेश करा। तो हर एक पैमाने पे तगड़े नंबर्स हैं ये, और मेरे हिसाब से ये आपके लिए अपॉर्चुनिटी है और इस अपॉर्चुनिटी को आपको मिस नहीं करना चाहिए। ये बेस्ट मौके हैं खरीदारी करने के, डेफिनेटली आपको इनके स्टॉक्स को एक्यूमुलेट करना चाहिए, लेना चाहिए। टीसीएस की बात करें तो टीसीएस के नंबर में भी मुझे कुछ खराबी नहीं दिखी थी। हाँ, उसमें कुछ अच्छाई भी नहीं थी, इनलाइन कह सकते हैं हम उसे, बट उसमें एक स्पेशल सरप्राइज था कंपनी की तरफ से जो कि स्पेशल डिविडेंड था। वो पिचहत्तर रुपए पर शेयर का डिविडेंड, वो अपने आप में एक बड़ी चीज थी, जिसके बाद स्टॉक में डेफिनेटली पॉजिटिव मोमेंटम आना था। तो Results वाले दिन तो स्टॉक गिरता है, लेकिन उसके बाद आपने देखिए क्या शानदार जर्नी तय करी है स्टॉक ने ऊपर की तरफ। अभी 3351 पे देखिए, क्लियरली बोलूंगा बाय एंड होल्ड है ये स्टॉक्स। यहां पे मुझे 2023 में आउट परफॉर्मेंस दिखती है। अगर टीसीएस की बात करें तो इस स्टॉक में आपको 3350 के लेवल अभी दिख रहे हैं। मुझे लगता है ये 3400 रुपए की तरफ जाने के लिए तैयार है। 3365 के टारगेट्स मैंने आपको कल भी सजेस्ट करे थे जब ये स्टॉक अराउंड 3300 के समथिंग था। अभी भी वही लेवल्स के साथ बने रहने की राय दूंगा। 3365 पहला टारगेट है, छोटा टारगेट है। उसके बाद ये स्टॉक 3500 तक भी जाने की तैयारी कर रहा है।
Infosys की बात करें तो स्टॉक में क्लियर कट ऊपर के संकेत आ रहे हैं, काफी तेजी से दौड़ लगाता हुआ दिख रहा है। पंद्रह सौ रुपए पे स्टॉक आके खड़ा हो गया है इस समय। पंद्रह सौ बीस रुपए पे एक रेजिस्टेंस है छोटा, वो निकालने के बाद स्टॉक में बड़ी तेजी बनने की संभावना हो जाएगी। पंद्रह सौ साठ से लेकर सोलह सौ रुपए तक की जर्नी ये भी तय करेगा। वहीं अगर बात करें Hcl Tech की तो ये तो ये देखिए क्वार्टर टू से ही आउट परफॉर्मेंस दिखा रहा है और क्वार्टर थ्री में भी तगड़े नंबर पेश करे कंपनी ने। क्वार्टर थ्री, क्वार्टर टू में जब नंबर पेश करे थे स्टॉक ने अच्छे, उसके बाद स्टॉक में लगभग लगभग आपने नौ सौ अस्सी रुपए से लेके ग्यारह सौ चालीस रुपए तक की जर्नी देखी। उसके बाद कंपनी ने इन्वेस्टर मीट में कुछ खराब कमेंट्री कर दी, जिसके बाद स्टॉक में लगभग एक हज़ार बीस, एक हज़ार तीस तक की गिरावट देखने को मिली। काफी समय कंसोलिडेट करता है साइडवेज होने के बाद और वहां से अब स्टॉक ऊपर में निकलने की तैयारी कर रहा है और एक हज़ार छप्पन पे लेने के मौके साढ़े ग्यारह सौ रुपये नियर टर्म में ये स्टॉक आपको इजिली आता हुआ दिखेगा। अगर बात करें विप्रो की तो यहाँ पे आज इसकी अर्निंग्स आनी है कंपनी की और स्टॉक ये भी अच्छा लगता है, चार्ट पैटर्न भी डबल बॉटम फॉर्म करा है इनफैक्ट स्टॉक ने और ऊपर जाता हुआ दिखता है। बट आज इसके नंबर है तो नंबर से पहले मैं आपसे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा जिस पे वो बने रहे। ट्रेडिंग व्यू है तो प्रॉपर स्टॉप लॉस रख के एग्जिट लेनी चाहिए आपको और टारगेट भी रखना चाहिए, लेकिन इन्वेस्टर को लिए कुछ नहीं करना है, आज आज बने रहना है। आपके लिए मंडे को जो भी होगा, अगर गिरता है तो फ्रेश एंट्री ली जाएगी, एवरेज करा जाएगा और ऊपर जाता है तो हमारे पास जो क्वांटिटी है उसके साथ ही हम आ, खुश रहेंगे। तो मेरे हिसाब से ये वीक सारे नंबर्स अच्छे आए हैं IT, चाहे वो इन्फोसिस हो, टीसीएस हो, Hcl Tech हो। हाँ, वो बात अलग है कि स्टॉक्स में रिएक्शन नहीं आ रहा है, बट डेफिनेटली मुझे लगता है आज नहीं तो कल आएगा ही आएगा। टेक महिंद्रा की बात करें तो 993 पे ट्रेड कर रहा है। इसका चार्ट पैटर्न थोड़ा सा वीक है और स्टॉक बिल्कुल एग्जैक्टली अपनी बॉटम लाइन पे खड़ा है। अगर यहां से नीचे जाता है तो बड़ी गिरावट हो सकती है, बट मुझे नहीं लगता कि ज्यादा कुछ गुंजाइश है। 16 के प्राइस टू अर्निंग पे ये स्टॉक आपको मिल रहा है। 60 रुपीस का इसका अर्निंग पर शेयर है, जिसके सामने स्टॉक आपको 16 टाइम पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। मुझे लगता है यहाँ से अगर आप इसको 20 के अर्निंग्स भी देते हैं तो अगर मैं 60 को 60 इंटू ट्वेंटी करूँ तो अराउंड 1200 का भाव निकल के आता है। तो वो एक मिनिमम टारगेट तो मुझे मतलब एक डिसेंट वैल्यूएशन कहूंगा ना, मैं, मैं ऊपर भी नहीं मांग रहा, मैं 20 का पीई मांग रहा हूँ बस, तो भी स्टॉक कहीं ना कहीं बारह सौ रुपये निकल के आता है यहाँ से बीस परसेंट की तेजी। तो ये स्टॉक बेचने के मतलब ही नहीं बनते हैं। एलआईसी इनमें स्टेक बढ़ा ही रहा है। आपके पास कोई एक ट्रिगर नहीं है कि आप कहो कि भाई मैं बेच रहा हूं या मैं अपनी पोर्टफोलियो से बाहर निकाल रहा हूं, एक रीजन नहीं होगा, बट फिर भी आप निकाल रहे हो तो आप प्राइस एक्शन को देख के निकाल रहे हो। और प्राइस एक्शन डेफिनेटली अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, बट मैं इतना कह रहा हूं कि इन्वेस्टर को प्राइस एक्शन नहीं देखना चाहिए ज्यादा, इन्वेस्टर को उसके फाइनेंशियल फंडामेंटल वैल्यूएशंस देखने चाहिए जो कि सबरे के सारे फेवर में आएंगे आपके होल्ड एंड बाय के लिए। तो ये होगी मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.